Hello dear students, Navdeep sir की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए प्यारे बच्चों, आज अपने स्टार्ट करने जा रहे हैं, फिर से ही दोबारा कंटिन्यू करते हैं बीएससी की Classes को। और आज की जो बुक है अपनी वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाली बुक है, जो जनरली एमजीएसयू यानी कि मैं जो राजस्थान के हनुमानगढ़ ज़िले से बिलोंग करता हूँ, तो यहाँ जो यूनिवर्सिटी लगती है हमें वो महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी बीकानेर है, तो उसमें फर्स्ट ईयर में ये वाली बुक लगती है। बाकी यूनिवर्सिटीज़ में अपना अपना हिसाब है कि कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन सी ईयर में बुक लगती है ये वाली, तो आप उसी हिसाब से देख सकते हो। तो देखो आज जो अपने स्टार्ट करेंगे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की फर्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे, जिसमें COULOMB'S LAW से स्टार्टिंग होगी, आपके सामने कूलम लॉ। तो देखो आज की क्लास में आप लोगों को लग सकता है कि ये वाले टॉपिक तो हमने बारहवीं क्लास में पढ़ रखे हैं, तो इसी कारण आपने पढ़ रखे हैं और बारहवीं में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रखे हैं ये मान के मैं चल रहा हूँ। इसी कारण जो ये वाले टॉपिक है थोड़े से एक बार आपको रिवाइज करा रहा हूँ जल्दी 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 में। तो आज की वीडियो में रिवाइज करवाऊंगा, लेकिन कई बच्चे सोचते हैं कि सर इसकी क्या ज़रूरत है, ये तो हमें पता ही है। लेकिन फिर से एक बार अगर रिवाइज हो जाए ना चीज़ तो वो आपके दिमाग में फिट रहती है। और ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपके स्पेशली कंपटीशन एग्ज़ाम में आती हैं। यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम में चाहिए कम आए, लेकिन कल को आप कोई इंटरव्यू देते हो वहाँ पर आपसे ये चीज़ें पूछी जाती हैं, और या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते हो वो यहाँ वहाँ पर ये छोटी छोटी चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो हो सकता है आपको डेरिवेशन वगैरह सब कुछ याद हो जाए, लेकिन ये छोटी चीज़ें अपने अक्सर छोड़ देते हैं और यही आगे जाके अपने को दिक्कत करती हैं, ठीक है। तो इसी कारण मैं यहाँ से बिल्कुल बेसिक से आपका स्टार्ट कर रहा हूँ, चाहे बीएससी की क्लास है, लेकिन बीएससी की बुक में जो दिया हुआ है अगर उसमें दिया है तो अपने को थोड़ा पढ़ना चाहिए उसके बारे में। तो देखो सबसे पहले COULOMB'S LAW या कूलाम का नियम, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए कंबाइन ही वीडियो है, ये चीज़ आप याद रखना। तो COULOMB'S LAW, कूलाम का नियम, तो कूलाम का नियम अपने को क्या बताता है कि tells us force between two charges, यानी दो चार्जेस के बीच में जो फोर्स लगता है उसके बारे में अपने को बताता है। आपको एक चीज़ तो आपने पढ़ी होगी कि चार्ज के दो टाइप होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज होता है, एक नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। और इन दोनों चार्ज, चाहे आपके पास दो पॉजिटिव चार्ज हो, चाहे दोनों नेगेटिव चार्ज हो, या एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो, अपने पास अगर चार्ज पड़े हों तो इन चार्जेस के बिटवीन क्या लगता है, एक फोर्स लगता है, ठीक है। और इस फोर्स को अपने क्या नाम दे देते हैं, इस फोर्स को बोला जाता है इलेक्ट्रिक फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, वैद्युत अथवा स्थिर वैद्युत बल, ठीक है। वैद्युत बल या स्थिर वैद्युत बल इसको बोल देते हैं।
तो दो चार्जेस के बीच में ये वाला फोर्स है वो अप्लाई होता है। अब इसकी जो वैल्यू है वो सबसे पहले कूलाम ने डिफाइन की थी, मतलब जो इसका फॉर्मूला दिया था वो कूलाम ने दिया था, तो वो आपने अच्छे तरीके से पढ़ रखा है। चलो आपने फिर भी लिख लेते हैं कि कूलाम कहता कि ये जो फोर्स होता है दो चार्जेस के बीच, तो अपने को दो चार्जेस लेने पड़ेंगे। तो अपने यहाँ पर अब बड़ी क्लास में हो गए हो आप, तो इसी कारण यहाँ पर डायग्राम अपने इस तरीके का ले रहे हैं। यहाँ पर तीन एक्सिस अपने एक्स, वाई और जेड एक्सिस, एक रेफरेंस लेना पड़ता है अपने को एक्स वाई जेड। अब उसमें दो चार्ज पड़े हुए हैं, ये ए पॉइंट है यहाँ पर मान लो, इस पर Q1 charge पड़ा हुआ है और बी पॉइंट पर Q2 charge पड़ा हुआ है। इसका जो पोजीशन वेक्टर है इस ओरिजिन के रिस्पेक्ट, मतलब कि स्थिति सदिश ए का, वो आपके पास आर वन वेक्टर है और इसका are to vector है, ठीक है। और इसकी जो डायरेक्शन है, इसकी ये वाली डायरेक्शन हो जाएगी और इसकी ये वाली डायरेक्शन हो जाएगी, ठीक है। अब आपको पता है कि जो ए वाला है वो बी वाले पर फोर्स लगाएगा, Q1 है वो Q2 पर फोर्स लगाएगा और Q2 Q1 पर फोर्स लगाता है। तो अपने सबसे पहले जो फोर्स है इन दोनों के बीच में जो भी फोर्स लगता है, चाहे Q1 Q2 पर लगाए, Q2 Q1 पर लगाए, वो फोर्स या इलेक्ट्रिक फोर्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, वो दोनों चार्जेस के मल्टीप्लाई के प्रोपोर्शनल होता है, मतलब कि F समानुपाती Q1 Q2 हो जाएगा। और दोनों के बीच की डिस्टेंस के क्या हो जाता है, ये स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है, मतलब स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ तो वैसे आर स्क्वायर लिखते थे, लेकिन अब देखो अपने जो फोर्स की बात कर रहे हैं, ये फोर्स है अपना force on Q two due to Q one, force on Q two due to Q one, Q one पर due to Q one, Q one के कारण, Q1 के कारण Q2 पर बल, Q2 पर बल कितना लगेगा, ठीक है। तो इंग्लिश के हिसाब से अपने चलते हैं, force on Q two due to Q one, तो वो अपने कहते हैं कि F one two, F one two जो फोर्स है, ये फोर्स क्या, सॉरी एफ वन टू नहीं, आ, मैंने उल्टा बोल दिया यहाँ पर, एफ टू वन फोर्स हो जाएगा, force on two due to one, F two one, ये प्रोपोर्शनल हो जाएगा। देखो क्यू वन क्यू टू तो है ही, एफ टू टू वन हो जाएगा, वो क्यू वन क्यू टू तो हो गई। ये चीज़ तो आपने बारहवीं क्लास में पढ़ी थी, प्लस टू में पढ़ी थी, लेकिन प्लस टू वाली चीज़ अपने बीएससी में थोड़ी सी इसको और ज़्यादा डिफाइन करके मतलब चलते हैं। तो एफ टू वन जो हो जाएगा यहाँ पर, वो आपके पास हो जाएगा किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, इस वाले वेक्टर के, ठीक है। तो ये वाला वेक्टर मतलब दोनों चार्जेस के बिटवीन की डिस्टेंस कितनी है, आर टू वन वेक्टर है, तो आर टू वन की स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। और अगर मैं आपको इस ट्राइंगल की बात करूं, इधर देखो आप, ट्राइंगल ए ओ बी की बात करूं तो आपने फिजिक्स में ट्राइंगल लॉ पढ़ा होगा कि अगर तीन वेक्टर आपको ट्राइंगल की जो साइड्स है उसकी फॉर्म में दिए हुए हों तो आप उनका रिजल्टेंट किस प्रकार लिख सकते हो। कि दो वाले तो दो वेक्टर तो क्या होने चाहिए, कंसेक्यूटिव होने चाहिए लगातार, जैसे ये वाला इस डायरेक्शन में है, ये वाला इस डायरेक्शन में है, और एक इनका क्या होता है, अपोजिट होता है। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ आर वन वेक्टर और प्लस में R two one vector is equal to R two vector. ठीक है, ये ट्राइंगल लॉ लगाया है जो आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ चुके हैं। तो आर टू वन वेक्टर यहाँ पर आर टू वेक्टर माइनस में आर वन वेक्टर के इक्वल आ जाएगा। तो इस एफ टू वन को अपने ऐसे लिख सकते हैं, एफ टू वन इज, यहाँ पर अपने आर टू वन को लिख सकते हैं आर टू वेक्टर और माइनस में आर वन वेक्टर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, क्योंकि वेक्टर का डायरेक्टली स्क्वायर नहीं लिखते, अपने मैग्नीट्यूड का स्क्वायर लिखते हैं। ठीक है, तो अगर आप इसको लिखना चाहो तो इसको इस प्रकार से भी आप लिख सकते हो। अगर ऊपर वाले को आप लिखना चाहो वेक्टर की फॉर्म में, तो वेक्टर की फॉर्म में आप इसको इस तरीके लिख, लिख सकते हो, इस वेक्टर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो अब ये वाली इक्वेशन फर्स्ट है, ये वाली या ये वाली, इसको इक्वेशन सेकंड मान लो। ठीक है, और एक जो ये फोर्स होता है दो चार्जेस के बिटवीन एफ टू वन है, वो किस पर डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन मीडियम। मीडियम पर भी ये वाला फोर्स क्या करता है, डिपेंड करता है। ठीक है, तो इन तीन चीज़ों पर ये डिपेंड करता है। ये तीसरी इक्वेशन होगी। तो अगर इक्वेशन फर्स्ट सेकंड थर्ड को मिलाएं अपने तीनों को, तो एफ टू वन जो अपने पास आ जाएगा वो आपके पास आ जाएगा proportional to Q one Q two और अपॉन में R two vector minus R one vector का स्क्वायर। अब आप बीएससी में बड़ी क्लास में आ गए तो इस प्लस टू वाले को आपको छोड़ना पड़ेगा। ठीक है, इस बीएससी में थोड़ा सा आपको मॉडिफाई तरीके से पढ़ना पड़ेगा, मतलब नए तरीके से पढ़ना पड़ेगा। तो अब देखो आप कि अगर R two vector minus R one vector यहाँ पर, तो आप देखो दो फैक्टर तो अपने मिला लिए, इक्वेशन फर्स्ट वाला इक्वेशन सेकंड वाला आ गया अपने पास, अब इक्वेशन थर्ड वाला रह गया, तो मतलब कि मीडियम पर डिपेंड करता है वो वाली चीज़ रहेगी। तो अपने एफ टू वन को जब बराबर के साइन में बदलेंगे इस प्रोपोर्शनल को या समानुपाती को, तो यहाँ पर एक कांस्टेंट लगा देंगे के क्यू वन क्यू टू और अपॉन में यहाँ पर आ जाएगा आर टू वेक्टर माइनस में आर वन वेक्टर का स्क्वायर। ठीक है, स्क्वायर आ जाएगा। तो <clears throat> ये अपने पास कंप्लीट फॉर्मूला बन गया। यहाँ पर एफ टू वन वेक्टर मतलब कि force on Q two due to Q one, तो ये आप वाला अपने पास यहाँ पर फॉर्मूला बन चुका है। ठीक है, यहाँ पर के क्या है, के एक कांस्टेंट है, के क्या है, एक कांस्टेंट है, और इस कांस्टेंट, ये कांस्टेंट किस पर डिपेंड करता है, depends on medium, depends on medium, यानी इसकी जो वैल्यू होती है वो मीडियम पर डिपेंड करती है। तो जनरली जो के होता है इसको अपने लिखते हैं वैक्यूम के लिए, तो वैक्यूम के लिए जो इसकी वैल्यू होती है वैक्यूम के लिए वो होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, और यूनिट आपने इसकी अगर पढ़ी हो तो न्यूटन मीटर स्क्वायर अपॉन में कूलम स्क्वायर, या फॉर्मूले से भी आप इसकी यूनिट निकाल सकते हो। और अगर मीडियम आ जाए किसी मीडियम के लिए, मीडियम का मतलब भी दो चार्जेस के बीच में अगर कोई चीज़ रख दे, अपने वाटर रख दिया या कोई और चीज़ रख दी, तो वो मीडियम प्लेस कर दे, तो अपने इसको जनरली के मीडियम के एम से शो करते हैं, ठीक है, के मीडियम से। अब नेक्स्ट एक चीज़ और, के की बात हो गई इतनी। अब एक चीज़ और कि अगर ये वाली, ये वाला जो है ये अपने एफ टू वन लिखते हैं यहाँ पर, जो आपके पास एफ टू वन वेक्टर है, इसको एफ टू वन वेक्टर। अब एफ वन टू वेक्टर लिखे अपने, यानी कि एफ वन टू का मतलब क्या हो जाएगा, force on Q one due to Q two, मतलब क्यू टू, क्यू टू के कारण क्यू वन पर कितना फोर्स लग रहा है। तो ये वाला बिल्कुल ऐसा ही आएगा के क्यू वन क्यू टू, और अपॉन में बस ये वाला चेंज हो जाएगा R one vector minus R two vector. अब आप कहोगे कि sir R one vector minus R two vector इसका होल स्क्वायर आ जाएगा, भी सर ये क्यों लिखा आपने? तो आप देखो कि जब R two, R one two vector लिखेंगे अपने, तो अब पोजीशन वेक्टर अपना इधर वाला हो जाएगा, मतलब इसकी डायरेक्शन अब चेंज हो जाएगी, ये वाली डायरेक्शन हो जाएगी। तो अब आप ट्राइंगल लॉ लगाओ, इसको हटा दो और इसको इधर मान के ट्राइंगल लॉ लगाओ, तो R two plus R one two is equal to R one हो जाएगा। तो आपके पास आर वन टू बन जाएगा R one vector minus R two vector के इक्वल, ठीक है। तो वैसे आपको डायरेक्ट याद रखना है ये वाली वैल्यू। और एक चीज़ और याद रखनी है कि जो एफ वन टू वेक्टर है वो minus F two one vector के इक्वल होता है, कि दोनों के मैग्नीट्यूड तो क्या होते हैं, सेम होते हैं वेक्टर फोर्सेस के, कि अगर मान लो एक चार्ज दूसरे पर टू न्यूटन का फोर्स लगा रहा है तो दूसरा भी इस पर टू न्यूटन का लगाएगा, लेकिन दोनों की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, एक दूसरे के अपोजिट हो जाएगी। डायरेक्शन क्या हो जाएगी, अपोजिट होगी दोनों ही फोर्सेस की, ठीक है। ये ऐसा ही अपने को रिजल्ट देता है न्यूटन्स थर्ड लॉ, वैसे ही रिजल्ट ये वाला है। तो माइनस का सिंबल अपने को दिखाता है कि जैसे मान लो ये यहाँ पर क्यू वन पड़ा है और ये क्यू टू पड़ा है, अगर दोनों मान लो प्लस के चार्ज हैं तो क्यू वन इस क्यू टू को क्या करेगा, रिपेल करेगा, इधर इधर धकेलेगा, और क्यू टू क्यू वन को किधर धकेलेगा, इधर। तो देखो दोनों फोर्सेज क्या आ गए, अपोजिट आ गए। अगर दोनों नेगेटिव होते फिर भी ऐसा ही होता कि क्यू वन इधर वाले क्यू टू पर रिपल्शन लगाता, दूर धकेलता अपने से, और क्यू टू क्यू वन पर रिपल्शन लगाता, ये भी अपने से दूर धकेलता। अगर मान लो दोनों में क्या होता कि यहाँ पर अगर एक अपने पास क्या होता, पॉजिटिव होता, और एक क्या होता, नेगेटिव होता, ठीक है, आप मान लो एक जो चार्ज है यहाँ पर पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है। तो अब देखो फोर्स की यहाँ पर कंडीशन क्या हो जाती कि इसको मैं मिटा देता हूँ। अब देखो आप फोर्स कैसे लगेगा कि अब देखो Q1 है वो Q2 को अपनी तरफ क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा। तो Q1 Q2 पर जो फोर्स लगाएगा वो अपनी तरफ खींचेगा। फिर Q2 है वो Q1 को क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा। तो फोर्स तो देखो एक फोर्स अब इधर लग रहा है, एक फोर्स इधर लग रहा है, तो दो चाहे दोनों में फोर चार्ज प्लस के हैं चाहे माइनस के हैं, चाहे एक प्लस का एक माइनस का, फोर्स की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, एक दूसरे के अपोजिट ही रहेगी। ठीक है, अब इससे आगे बात करते हैं अपने के की। तो के सॉरी अगर जो के की वैल्यू आपको मैंने अभी ऊपर लिखवाई थी नाइन इंटू टेन की power nine newton metre square upon coulomb square, किसके लिए वैल्यू होती है ये वाली, आ, इसके लिए वैक्यूम के लिए। ठीक है, और ये वैल्यू आई कहाँ से, ये कूलम ने बताया कि एक और क्वांटिटी पर डिपेंड करती है जिसको अपने one upon four pi epsilon naught बोल देते हैं। फोर और पाई दोनों कांस्टेंट है, एप्सिलॉन not भी यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है। एप्सिलॉन not क्या है, एप्सिलॉन not को बोल देते हैं परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम। क्या बोलेंगे एप्सिलॉन not को, परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम, वैक्यूम बोल देंगे। और एप्सिलॉन not डिपेंड करता है मीडियम पर कि अगर ये तो नॉट यानी जीरो लगाई है, इसका मतलब तो है वैक्यूम के लिए है ये, ठीक है। और वैक्यूम के लिए जो इसकी वैल्यू होती है वो कूलम कहता कि ये वाली वैल्यू होती है eight point eight five into ten raise power minus twelve. और जो यूनिट आएगी आप देखो एप्सिलॉन not और के एक दूसरे के बिल्कुल रिवर्स हैं, तो उल्टी कर दो इसके वाली यूनिट, तो coulomb square upon newton upon metre square इसकी यूनिट आ जाएगी, ठीक है। और मीडियम के लिए अगर अपने डिफाइन करना चाहें तो मीडियम के लिए अपने यहाँ पर एप्सिलॉन मीडियम यूज कर लेते हैं, ठीक है। इसको परमिटिविटी ऑफ मीडियम बोल देते हैं, परमिटिविटी ऑफ मीडियम बोलेंगे, समझ आई बात, परमिटिविटी ऑफ मीडियम बोलेंगे, ठीक है। तो अब अगर अपने देखो, वैसे अगर मैं जनरल फार्मूला लिखूं COULOMB'S LAW का तो वो होता है के क्यू वन क्यू टू और अपॉन में क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा। ये जनरल जो बारहवीं क्लास वाला फार्मूला उसी से समझाता हूँ आपको। अब ये फार्मूला अपने किसके लिए लिखा है, ये फार्मूला लिखा है वैक्यूम के लिए, वैक्यूम के लिए। अब अगर यही फार्मूला मैं यहाँ पर मीडियम के लिए लिखूं, मीडियम के लिए यही फार्मूला लिखूं तो वो हो जाएगा F medium is equal to K medium Q one Q two और अपॉन में बच्चों के आ जाएगा आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और F medium is equal to, पहले इसको सॉल्व करते हैं। देखो ये वाला के होता है, इसकी वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, ठीक है। यहाँ पर आ गया क्यू वन क्यू टू और अपॉन में क्या आ गया, आर स्क्वायर आ गया। तो एफ मीडियम की जो वैल्यू है वो अपने अपने यहाँ पर लिखेंगे one upon four pi epsilon medium. अब यहाँ पर क्या था, एप्सिलॉन नोट ये वैक्यूम के लिए था, ये एप्सिलॉन मीडियम और साथ में क्यू वन क्यू टू और अपॉन में आर स्क्वायर।
ये फॉर्मूला यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, अब एक चीज और डिफाइन करते हैं अपने, जिसको बोल देते हैं रिलेटिव परमिटिविटी या डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। देखो रिलेटिव परमिटिविटी एक डेफिनेशन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है रिलेटिव परमिटिविटी, या फिर इसका दूसरा नाम है और dielectric constant, dielectric constant of medium, of medium. ठीक है, तो किसी भी मीडियम के लिए इसको डिफाइन करते हैं रिलेटिव परमिटिविटी, डाईइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इसको एप्सिलॉन आर से लिख देते हैं। तो एप्सिलॉन आर क्या होता है, ये कूलम ने यहाँ पर बताया कि अगर आप मान लो किसी मीडियम के लिए उसकी परमिटिविटी एप्सिलॉन मीडियम है, इसको वैक्यूम वाली से डिवाइड कर देते हो कि एप्सिलॉन मीडियम यानी मीडियम की परमिटिविटी अपॉन में वैक्यूम की परमिटिविटी, इन दोनों को डिवाइड कर देते हो तो आपके पास एक नई क्वांटिटी आ जाती है एप्सिलॉन आर, जिसको रिलेटिव परमिटिविटी या डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बोल देते हो। तो यहां से एप्सिलॉन मीडियम है, इसकी वैल्यू आ जाएगी एप्सिलॉन not epsilon R. ये चीज़ें आपने बारहवीं क्लास में वैसे बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रखी हैं, तो <clears throat> यहाँ पर थोड़ा सा आपको मैं दोबारा समझा रहा हूँ, दोबारा रिपीट करा रहा हूँ। तो एफ मीडियम जो आपका यहाँ पर आएगा वो देखो one upon four pi epsilon naught epsilon R लिख सकता हूँ इस एप्सिलॉन मीडियम की जगह पर, और यहाँ पर क्यू वन क्यू टू और अपॉन में क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा। अब आप इसमें ये देखो कि अगर मैं इसकी बात करता हूँ one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught, Q one Q two upon R square, Q one Q two upon R square. तो एफ मीडियम यहाँ से आप देखो, इसके बाद यहाँ से एफ मीडियम वो आपका एफ अपॉन में एप्सिलॉन आर के इक्वल आ रहा है। मतलब कि अगर आप कोई एप्सिलॉन आर डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाला मीडियम दो चार्जेस के बिटवीन रख देते हो तो जो आपका फोर्स है वो एप्सिलॉन आर टाइम्स कम हो जाता है। कि अगर मान लो कोई मीडियम रख दिया आपने जिसके लिए एप्सिलॉन आर की वैल्यू दो है, तो अगर मान लो दो फोर्सेस के बिटवीन वैक्यूम में जो फोर्स है वो दस न्यूटन लग रहा था, तो अब एप्सिलॉन आर दो है, तो अब जो फोर्स लगेगा मीडियम रखने के बाद तो वो रह जाएगा पाँच न्यूटन। मतलब एक चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर अपने दो चार्जेस के बीच में कोई मीडियम फिल कर दें तो फोर्स की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, हमेशा डिक्रीज होगी ये वाली जो वैल्यू होगी। तो उम्मीद है आपको ये वाली सारी जो कहानी है समझ में आ गई होगी। अब अपने चलते हैं नेक्स्ट जो अपना टॉपिक है, नेक्स्ट छोटे छोटे टॉपिक है कई, ये भी बारहवीं क्लास में आपने पढ़ा होगा कि बहुआवेशों के मध्य बल और अध्यारोपण का सिद्धांत, force between multiple charges and principle of superposition. ठीक है, तो अब देखो कि अगर अपने को क्या दिया हुआ हो, एक चार्ज दिया और उसके आसपास बहुत सारे चार्ज प्रेजेंट हैं, तो अपने को उस चार्ज पर टोटल फोर्स निकालना भी कितना होगा। जैसे कि इस डायग्राम में दिया हुआ है कि क्यू जीरो चार्ज है, यहाँ पर बीच में पड़ा हुआ है ये वाला यहाँ पर, मान लो ये ओ पॉइंट पर, और इसके अराउंड बहुत सारे चार्ज पड़े हुए हैं, Q one, Q two, Q three, Q four, ऐसे टोटल एन चार्ज पड़े हुए हैं क्यू एन तक, ठीक है। और हर एक का पोजीशन वेक्टर आपको गिवन है कि इसका आर वन है, इसका are to है, इसका आर थ्री वेक्टर है, R four vector, R N vector है, ऐसे बहुत एन तक, ठीक है। तो अब जो क्यू जीरो है इस पर सारे जो यहाँ, यहाँ पर चार्ज प्रेजेंट है वो कितना फोर्स लगाएंगे, ठीक है। तो जो total force on Q zero due to all the N charges, N charges के कारण क्यू जीरो पर जो फोर्स लगेगा वो क्या होगा कि यहाँ पर होगा ये वाला वेक्टर सम किसके इक्वल हो जाएगा, vector sum of the forces, of the forces due to each charge, कि हर एक चार्ज जितना फोर्स लगाएगा उन सब फोर्सेस का अपने क्या कर दे, वेक्टर सम कर दें, मतलब कि सदिश योग कर दें, वेक्टर सम जैसे अपने करते हैं, तो वो, वो क्या आ जाएगा, टोटल फोर्स आ जाएगा। तो एफ, एफ वेक्टर अगर टोटल की बात करूं तो एफ वन जितना लगा रहा है force plus F two vector plus F three vector, ऐसे करके डैश डैश करते हुए अपने कितने कहाँ तक चले जाएंगे, टोटल एफ एन वेक्टर तक चले जाएंगे, ठीक है। तो एफ वेक्टर की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर अगर आप लिखना चाहो तो के क्यू वन क्यू जीरो और अपॉन में क्या आ जाएगा यहाँ पर आर वन स्क्वेयर, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा आर वन कैप आ जाएगा, फिर प्लस में K Q one Q two Q zero और अपॉन में are to square आ जाएगा, और यहाँ पर इसकी डायरेक्शन आ जाएगी are to cap आ जाएगी। समझ आई बात। और डैश डैश करते हुए ऐसे ही अपने क्या करेंगे, एन तक जाएंगे तो लास्ट वाला के क्यू एन क्यू जीरो और अपॉन में आर एन स्क्वेयर और यहाँ पर क्या आ जाएगा, आर एन कैप आ जाएगा, ठीक है। ये कैप अपने को डायरेक्शन बताता है कि अगर मान लो कि ये वाला, ये वाला चार्ज पॉजिटिव है मान लो, और ये वाला भी पॉजिटिव पड़ा हुआ है, तो इसकी डायरेक्शन ये वाली आ जाएगी, ठीक है। और Q2 अगर मान लो नेगेटिव है तो इसकी डायरेक्शन ये वाली आ जाएगी। तो अगर आप R1 वाली को प्लस मान रहे हो तो R2 वाली ऑटोमेटिक नेगेटिव हो जाएगी। ऐसे करके मतलब हर एक की डायरेक्शन अपने साथ में लिखते चलेंगे। तो ऐसे करके सबका जब वेक्टर सम करेंगे तो वो अपने पास क्या आ जाएगा, टोटल फोर्स की वैल्यू आ जाएगी। अब दो तीन छोटे छोटे टॉपिक और दिए हैं जो आपके इसी इलेक्ट्रोस्टैटिक में प्रीवियस जो बारहवीं क्लास में भी थे। वो क्या है कि देखो कि अगर मान लो कि अभी तो आपने पढ़ा है, पहले स्टार्टिंग में पढ़ा था कि दो चार्ज हैं, फिर आ गया बहुत सारे चार्ज हैं। अब आपके पास आ गया कि जैसे मान लो ये एक वायर है, ठीक है, ये गुलाबी रंग की एक वायर है, तो इस वायर पर आपने क्या किया हुआ है, चार्ज दिया हुआ है इस वायर को, ठीक है। मान लो आपने इस वायर को क्या कर दिया, क्यू चार्ज दे दिया और प्लस क्यू चार्ज था मान लो, और वो प्लस क्यू चार्ज इस पूरी वायर पर इस प्रकार से फैल गया, फैल गया, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट हो गया। अब इस वायर के कारण आपको इस Q0 पर फोर्स निकालना भी, ये जो वायर है इसको आपने प्लस क्यू चार्ज दिया हुआ है, तो इसके कारण इस Q0 पर कितना फोर्स लगेगा। तो उसके लिए अपने क्या है कि इस वायर का एक छोटा सा टुकड़ा लेते हैं, छोटा सा पीस लेते हैं, ठीक है, और इस पीस की जो लेंथ है वो अपने मान लेते हैं कि डी एल लेंथ है, और इस पर जो चार्ज है वो अपने मान लेते हैं कि डी क्यू चार्ज है, ठीक है। तो इस छोटे से टुकड़े के कारण अपने क्या करेंगे, एक स्मॉल पीस के कारण इस Q0 पर फोर्स की वैल्यू लिखेंगे कि इस dl के कारण जिस पर dq charge है Q0 पर कितना फोर्स लग रहा है, ठीक है, और फिर अपने उसका क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। यही मेथड अपने आगे दो वाले में भी लगाएंगे। तो लैम्डा आपने पढ़ा हुआ हो अगर पिछली क्लास में बारहवीं में, तो डी क्यू अपॉन में डी एल होता है कि चार्ज ऑन यूनिट लेंथ, उसको अपने क्या बोलते थे, लीनियर चार्ज डेंसिटी या रेखीय आवेश वितरण, नहीं सॉरी घनत्व आएगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप घनत्व कर लेना, मैं इसको मिटो के बाद में कर दूंगा। रेखीय आवेश क्या आएगा, घनत्व आएगा। तो यहाँ से अगर मैं डी क्यू की वैल्यू निकालूं तो वो आ जाएगी लैम्डा इंटू डी एल, ठीक है। अब इस डी क्यू चार्ज के कारण जो फोर्स लग रहा है वो मैं लिख देता हूँ डी एफ फोर्स है, और वो कितना लगेगा, के, ठीक है, क्यू जीरो, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, डी क्यू। डी क्यू की जगह मैं डायरेक्ट क्या लिख रहा हूँ, लैम्डा डी एल लिख रहा हूँ, ठीक है। डी क्यू की जगह क्या लिख रहा हूँ, लैम्डा डी एल, और अपॉन में जो ये डिस्टेंस है ये मान लेते हैं आर है, तो कितनी आ जाएगी, आर स्क्वायर आ जाएगी। अब टोटल फोर्स अगर आपको निकालना है तो आप क्या करोगे, इस डी एफ का इंटीग्रेशन कर दोगे। तो डी एफ का इंटीग्रेशन करेंगे तो ये वाली वैल्यू के Q Q naught lambda D L और अपॉन में क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब आगे इसको कंडीशन के हिसाब से सॉल्व करेंगे। वायर के लिए आपने निकाल रखा है बारहवीं में, और इसी प्रकार जो नेक्स्ट है सेकंड पॉइंट है वो क्या है कि if charge is distributed over a surface, यदि आवेश पृष्ठ पर वितरित हो तो पृष्ठीय आवेश घनत्व लैम्डा। अपने क्या करेंगे कि ये एक सरफेस दिया हुआ आपको, सरफेस पर क्या है कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, मान लो आपने इसको प्लस क्यू चार्ज दे दिया तो ये इस पर क्या हो जाएगा, ऐसे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा सारे जो सरफेस है। अब आप क्या करोगे, इसका एक छोटा सा टुकड़ा लोगे, छोटा सा पीस लोगे, इसका जो एरिया है वो डी एस एरिया है, ठीक है, और मान लिया कि इस क्यू जीरो से ये आर डिस्टेंस पर है, ठीक है। तो सिग्मा सॉरी ये जो सिग्मा है इसकी वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी आपके पास, इस पर मान लिया कि जो चार्ज है इस पर वो डी क्यू है, तो आप कह सकते हो कि सर ये हो जाएगी डी क्यू अपॉन में डी एस, और यहाँ डी क्यू की वैल्यू अगर निकालूं तो सिग्मा क्या आ जाएगी, डी एस आ जाएगी। बिल्कुल ऊपर तरीके से डी एफ की वैल्यू लिखोगे तो एफ आपके पास जो लास्ट में आ जाएगा, मैं फाइनल रिजल्ट लिख रहा हूँ के क्यू जीरो और सिग्मा डी एस आ जाएगा डी क्यू की जगह, और अपॉन में क्या आ जाएगा आर स्क्वेयर, और यहाँ पर आप एस लिख दोगे, एस अपने को दिखाता है कि ये वाला जो इंटीग्रेशन है सरफेस इंटीग्रेशन है, सरफेस इंटीग्रल है, ठीक है। इस प्रकार से आप निकाल सकते हो। अब नेक्स्ट थर्ड जो पॉइंट है वो क्या है कि if charge is distributed over a volume, अगर एक ये वी वॉल्यूम है मान लो आपके पास, इसको चार्ज दे दिया, प्लस क्यू चार्ज आपने इसको दे दिया, तो वो इस पर डिस्ट्रीब्यूट ऐसे हो जाएगा प्लस चार्ज। अब आप इसका छोटा सा पार्ट लोगे वही डी वी, और इस पर चार्ज मान लिया डी क्यू चार्ज है, और इस क्यू जीरो से ये वाला क्या है स्मॉल आर डिस्टेंस पे है, तो रो इज इक्वल टू आपके पास क्या आ जाएगा D Q into D V, और यहाँ से डी क्यू की वैल्यू निकालोगे तो वो आ जाएगी रो डी वी. और अगर फोर्स की वैल्यू लिखोगे तो अब आप ऊपर वाले अगर दो लिख सक लिख लिया आपने तो आप लिख सकते हो के क्यू जीरो और यहाँ पर रो डी वी और अपॉन में क्या आ जाएगा आर स्क्वायर, और वी यहाँ पर दिखाता है कि आप एक वॉल्यूम का इंटीग्रेशन कर रहे हो। तो इस प्रकार से ये छोटे छोटे फॉर्मूले हैं, ये भी आपके बारहवीं क्लास में थे, तो चलो आपको रिपीट करवा दिए। अब उसके बाद देखो बच्चों आपके पास क्या है नेक्स्ट देखो, हाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है concept of electric field and its physical importance, विद्युत क्षेत्र की परिकल्पना और उसका भौतिक महत्व, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र क्या होता है, ELECTRIC FIELD क्या होता है, तो आपने बारहवीं क्लास में अच्छे तरीके से पढ़ रखा है कि ये कोई भी अगर एक चार्ज है कि मान लो जैसे आपके पास ये वाला यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज पड़ा हुआ है, तो इसके अराउंड एक ऐसा एरिया होता है, वैसे एरिया इनफाइनाइट तक होता है लेकिन वो इनफाइनाइट तक पहुँचते पहुँचते फोर्स की वैल्यू है वो, वो बहुत ही कम हो जाती है। तो इसके नज़दीक में एक ऐसा एरिया होता है जहाँ अगर अपने अनदर चार्ज को ले आए, कि अगर मान लो यहाँ पर कोई और चार्ज आ जाए इस एरिया के अंदर, प्लस या माइनस चार्ज कोई भी हो, तो उस पर क्या लगेगा, फोर्स लगना स्टार्ट हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फोर्स उस पर लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस एरिया को जो चार्ज के अराउंड होता है जहां पर कोई अनदर चार्ज को लाएं उस पर फोर्स लगना स्टार्ट हो जाता है, तो उसको अपने बोल देते हैं ELECTRIC FIELD। समझ आ गई? यही डेफिनेशन यहाँ पर लिखी हुई कि the area around a charge where another charge feels a force is called electric field. कि किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां अन्य आवेश लाने पर वह बल का अनुभव करे विद्युत क्षेत्र कहलाता है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ये एक वेक्टर फील्ड है, वेक्टर फील्ड सदिश क्षेत्र। सदिश क्षेत्र का मतलब जो इसकी वैल्यू होती है वो आ, इसकी डायरेक्शन पर भी डिपेंड करती है, ठीक है ना, डायरेक्शन इसकी किस साइड में है उस पर भी इसकी वैल्यू डिपेंड करती है। समझ आई बात? फिर देखो इंटेंसिटी ऑफ ELECTRIC FIELD अपने वैसे पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी डेफिनेशन, टेस्ट चार्ज परीक्षण आवेश। अब ये वाली डेफिनेशन मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है नहीं पता होती है, बहुत टीचर हैं जो नहीं बताते हैं ये वाली। तो देखो अगर जिसने नहीं पढ़ी हुई या पढ़ी हुई भी है तो एक बार फिर से रिपीट कर लो कि टेस्ट चार्ज या परीक्षण आवेश क्या होता है। सबसे पहले ये एक इमेजिनरी चार्ज होता है, मतलब रियल में तो ऐसा चार्ज नहीं होता, लेकिन फिजिक्स के कंसेप्ट समझने के लिए या उनको आसान बनाने के लिए अपने क्या करते हैं कि कुछ चीज़ें अपनी तरफ से मानते हैं, ठीक है। तो एक इमेजिनरी चार्ज अपने ऐसा चार्ज लेते हैं जिसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कम हो, मतलब Q zero tends to zero. इसका मतलब क्या है कि क्यू जीरो की वैल्यू जीरो नहीं है, लेकिन जीरो के करीब है, बिल्कुल करीब है, लेकिन जीरो नहीं है, क्योंकि चार्ज की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, ठीक है। तो एक बहुत ही छोटा charge, a very small unit charge, unit charge हो whose own electric field is negligible, so it does not affect another charge taking nearby it. मतलब कि अगर एक ऐसा चार्ज लें अपने जिसकी खुद का ELECTRIC FIELD बहुत ही कम हो, नेग्लिजिबल हो, कि अगर इसके अराउंड अपने कोई इसके पास में पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज लेके भी आए तो उस पर इसका फर्क ना पड़े, ये फोर्स ना लगाए, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि कोई चार्ज पड़ा हुआ दूसरा चार्ज उसके पास लाए और वो उस पर फोर्स ना लगाए। लेकिन अपने इस चार्ज को इतना छोटा ले लेते हैं कि जो फोर्स की वैल्यू है वो लगभग नेग्लिजिबल हो जाती है, मतलब इसका खुद का ELECTRIC FIELD नहीं होगा। लेकिन अगर मान लो किसी और चार्ज के पास इसको लेके जाएं, मान लो यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज कोई और पड़ा और क्यू जीरो को इसके पास लेके आए, तो ये वाला प्लस क्यू चार्ज है ये इस पर फोर्स लगाएगा, लेकिन क्यू जीरो का खुद का ना ELECTRIC FIELD होगा ना ही ये क्या करेगा, फोर्स लगाएगा, ऐसा अपने मानते हैं। समझ आई बात? तो टेस्ट चार्ज अपने क्या करते हैं, फिजिक्स के कंसेप्ट को आसान बनाने के लिए ELECTRIC FIELD को या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आएगा उसको आसानी से समझने के लिए अपने एक टेस्ट चार्ज मान लेते हैं कि ये यूनिट चार्ज होता है, मतलब वन म्यू कूलम हो सकता है, ठीक है, वन पिको कूलम हो सकता है, वन होगी वैसे इसकी वैल्यू, और वन नैनो कूलम हो सकता है, कुछ भी, मतलब छोटा चार्ज बिल्कुल, ठीक है। तो उसको अपने बोल देते हैं टेस्ट चार्ज। फिर देखो नेक्स्ट आ जाता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ ELECTRIC FIELD। तो इंटेंसिटी ऑफ ELECTRIC FIELD क्या होती है कि किसी विद्युत क्षेत्र में रखे इकाई परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल। कि अगर मान लो कोई ELECTRIC FIELD है यहाँ पर, ठीक है, ELECTRIC FIELD है ये वाला, किसके कारण होगा, किसी चार्ज के कारण होगा। मान लो यहाँ पर कोई चार्ज पड़ा है उसके कारण ये वाला ELECTRIC FIELD है। तो इस ELECTRIC FIELD में अगर अपने टेस्ट चार्ज को ले आए, क्यू जीरो चार्ज को इस ELECTRIC FIELD में मान लो इस पॉइंट पर ले आए, ठीक है, तो अब ये वाला चार्ज इस क्यू जीरो पर क्या लगाएगा, फोर्स लगाएगा, ठीक है। तो वो फोर्स मान लो कितना है, एफ है, ठीक है। तो अब इंटेंसिटी ऑफ ELECTRIC FIELD जिसको अपने ई से शो करते हैं, इंटेंसिटी ऑफ ELECTRIC FIELD, तो इस चार्ज के कारण जो इंटेंसिटी ऑफ ELECTRIC FIELD है, ई की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, फोर्स और अपॉन में क्यू जीरो। तो force on unit test charge in any ELECTRIC FIELD is called intensity of ELECTRIC FIELD. की किसी विद्युत क्षेत्र में रखे इकाई परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल, कि मान लो यहाँ पर टेस्ट चार्ज लगा रखा हुआ है तो इस पर जैसे मान लो अगर ये पॉजिटिव चार्ज है तो ये इस पर आउटसाइड क्या लगाएगा, फोर्स लगाएगा। तो ये वाला फोर्स को अगर अपने क्या करें, इस टेस्ट चार्ज से डिवाइड कर दें तो क्या आ जाएगा आपके पास, जो ELECTRIC FIELD है उसकी वैल्यू आ जाएगी। और जो आप बीएससी में, ये तो आप बारहवीं क्लास में पढ़ते थे, ठीक है, ट्वेल्थ में पढ़ते थे, अब बीएससी में थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करके पढ़ेंगे। अपने अपने बीएससी में ये वाला फॉर्मूला नहीं लिखेंगे क्योंकि अब थोड़ा सा आपको अपने अंदर सुधार करना पड़ेगा। ये वाला फॉर्मूला ना लिख के अपने यहाँ पर लिखेंगे E vector is equal to, यहाँ पर लिखेंगे एफ वेक्टर और अपॉन में क्यू जीरो, और यहाँ पर लिमिट लगा देंगे, limit Q zero tends to zero. Limit क्यों लगाई है कि क्यू जीरो की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कम है, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला अपने यहाँ पर यूज करेंगे, E vector is equal to limit Q zero tends to zero F upon Q zero, ठीक है। फिर ELECTRIC FIELD की यूनिट एंड डायमेंशन आ जाती है, यूनिट एंड डायमेंशन। तो यूनिट कहाँ से निकलती है, फॉर्मूले से निकलती है। तो यूनिट और डायमेंशन, पहले यूनिट निकाल लेते हैं। तो ई की जो यूनिट आ जाएगी, देखो ऊपर एफ अपॉन क्यू जीरो है जनरल फार्मूला जो इसका है, तो ऊपर आ जाएगा न्यूटन, ठीक है, और नीचे क्या आ जाएगा, कूलम आ जाएगा। न्यूटन अपॉन यानी न्यूटन बटा कूलाम जो हिंदी में बोल देंगे इसको। अब जो इसकी डायमेंशन आ जाती है, डायमेंशनल फार्मूला, न्यूटन का क्या होता है, M one L one T minus two, और कूलम का क्या होता है, ए वन टी वन। तो अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो वो ये क्या आ जाएगा, M one L one T minus three A minus one, ये इसका क्या आ जाएगा, डायमेंशनल फार्मूला आ जाएगा। अब एक और टर्म होती है, ठीक है, इसी के अंदर, जिसको अपने बोल देते हैं यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD। ये भी आपने यानी बहुत बार सुना होगा, यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD, या इसको हिंदी में बोल देते हैं एक समान विद्युत क्षेत्र, एक समान विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र। तो ये कौन सा ELECTRIC FIELD या विद्युत क्षेत्र होता है एक समान, कि अगर मान लो अपने पास कोई भी ELECTRIC FIELD है ऐसे यहाँ पर, तो इसके अंदर अपने क्या करें, आपको पता है इंटेंसिटी की वैल्यू ई होती है, तो इंटेंसिटी किसी भी पॉइंट पर निकालें, चाहे इस पॉइंट पर निकालें, चाहे इस पॉइंट पर, चाहे इस पॉइंट पर, इंटेंसिटी की वैल्यू हर एक पॉइंट पर क्या हो, सेम हो, ऐसे ELECTRIC FIELD को अपने बोल देते हैं यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD। तो अपने लिख देंगे कि the value of, the value of electric field, electric field intensity the value of electric field intensity E vector, जो ई वेक्टर अपने बोल देते हैं, is same at every point, at every point. कि एक ऐसा यानी कि ELECTRIC FIELD जिसमें ELECTRIC FIELD intensity E vector की वैल्यू हर एक पॉइंट के लिए सेम हो, तो उसको अपने बोल देंगे यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD। और ये जनरली जनरेट होता है कि अगर अपने एक पॉजिटिव चार्ज वाली प्लेट है और एक अपने पास नेगेटिव चार्ज वाली प्लेट है, इन दोनों को सामने सामने रखें तो इनके बीच में जो ELECTRIC FIELD बनता है ये वाला, इसको अपने बोल देते हैं uniform ELECTRIC FIELD E vector। आप चाहे यहाँ पर वैल्यू निकालो, चाहे इस पॉइंट पर निकालो ई की, चाहे इस पॉइंट, हर जगह ई की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। इसको अपने बोल देते हैं यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD। बच्चों समझ आई बात, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो एक चीज और आती है इसी में ही, वो देखो क्या आता है आपके पास। आ, आपने पढ़ा होगा ELECTRIC FIELD lines, थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ लेते हैं। Electric field lines, electric field lines, lines विद्युत क्षेत्र रेखाएं या विद्युत बल रेखाएं, विद्युत क्षेत्र रेखाएं, ठीक है। तो ELECTRIC FIELD लाइन थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल से, डिटेल से ज़्यादा तो नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि या इनको इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स भी बोल देते हैं। तो विद्युत क्षेत्र रेखाएं या ELECTRIC FIELD लाइन क्या चीज़ होती हैं कि सबसे पहली बात ये क्या होती है कि इमेजिनरी लाइंस होती हैं, इमेजिनरी लाइंस। अब इन इमेजिनरी लाइंस का यूज क्या करते हैं अपने, इन जो काल्पनिक रेखाएं हैं इनका यूज क्या करते हैं, ELECTRIC FIELD को शो करती हैं। ये शोज ई वेक्टर कि आपको ELECTRIC FIELD को अपनी कॉपी पर दिखाना है या बोर्ड पर दिखाना है मुझे ELECTRIC FIELD ऐसा होगा, तो अपने कुछ लाइंस ड्रॉ करते हैं, उन लाइंस को ही अपने क्या बोल देते हैं, ELECTRIC FIELD लाइन। ये क्या करती हैं, shows E vector direction, E vector की डायरेक्शन को ये शो करती हैं, ठीक है। तो ये क्या हो सकती हैं, एक दूसरे के अगर पैरेलल हो ये वाली लाइंस, ऐसे मान लो कि एक दूसरे के पैरेलल हो, तो ये वाली शो करती हैं यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD को, कि आपके पास जो ELECTRIC FIELD है वो यूनिफॉर्म है, मतलब हर जगह उसकी वैल्यू सेम है। या फिर ऐसे भी हो सकती हैं, कर्व की फॉर्म में भी हो सकती हैं। जैसे अगर प्लस टू में आपने देखा हो तो एक डाइपोल के कारण प्लस क्यू माइनस क्यू, इसके कारण ऐसी ELECTRIC FIELD लाइन आती थी, ऐसी प्लस से स्टार्ट होके और नेगेटिव पर क्या हो जाती थी, ख़त्म हो जाती थी। आप इस प्रकार की फील्ड लाइन को पढ़ते थे, ठीक है। इनकी डायरेक्शन ये होती थी, पॉजिटिव से निकलकर और नेगेटिव में ये क्या करती थी, एंटर करती थी, ठीक है, इस प्रकार से। तो कर्व शेप में भी हो सकती हैं ये, क्या हो सकती हैं, कर्व्ड शेप में भी हो सकती हैं। तो कर्व्ड शेप में आपको ई वेक्टर की डायरेक्शन अगर किसी भी पॉइंट पर निकालनी है तो आप यहाँ पर क्या करते हो, टेंजेंट ड्रॉ करते हो। तो ये टेंजेंट ही अपने को क्या बताती है, डायरेक्शन को बताती है। अब नेक्स्ट अगर मान लो आपके पास इक्वल एरिया है दो, ठीक है, दो इक्वल एरिया मान लो, ये दोनों इक्वल एरिया, एक में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन तो ऐसे है और एक में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे है कि मान लो तीन ही है, ठीक है, यहाँ पर और ऐसे, तो इसमें ज़्यादा पास पास है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, इसमें दूर है एक दूसरे से। तो जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक दूसरे के नियर बाई होंगी वो क्या होगा, उतना ही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, ठीक है। और एक दूसरे से अगर फार होंगी, दूर होंगी, तो वो क्या होगा, वीक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की जो डेंसिटी होती है, डेंसिटी क्या होती है कि सेम एरिया में कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आपकी आ रही हैं, तो जहाँ पर ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इकट्ठी हो रही हैं तो वो क्या हो जाएगा, आपका स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, वीक इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा। तो ये कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के बारे में कुछ पॉइंट्स थे। तो सारा ही बारहवीं वाला है, लेकिन आपको मुझे उम्मीद है समझ में आ गया होगा, और कुछ जो चीज़ें भूल चुके हो आप वो दोबारा से आपको याद आ चुकी होंगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना, और बाकी अपने कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।